गुड मॉर्निंग तु वन एंड ओल आई होप आपने सबने एक्जामनेशन दे लिया होगा और अच्छी से आप सो के उठ चुके होंगे सबके एक्जामस अच्छे गए होंगे कोशन पेपर भी अच्छा था जहां तक हम बात करें अब पिछले एर से कंपेर करेंगे तो इस साल का काफी आसान था एक्जाम लास्ट फाइव एर के कंपरिजन में अगर करेंगे तो और थोड़ा सा लेट मैंने रिव्यू इसलिए डाला है क्योंकि आप एक दो स्टूडेंट से मिलके और फिर रिव्यू बना डालते हैं तो हो सकता है उसकी तैयारी बहुत अच्छी रही होगी इसलिए वो अच्छा बोल रहा है एक्जाम को या फिर किसी ने बिल्कुल ही नहीं पढ़ा होगा तो वो बोल देगा कि एक्जाम बहुत टॉफ हुआ था तो इस तरह से काफी लोगों से आप जब बात करते हैं तो उससे आप एक पीज तो मेरी बात हुई और सबजेक्ट वाइस भी मैने बात करी तो घाट टॉफ वाइस और पीपर वाइस पेपर वान उनकी होगी रही होगी बट ज्यादा बुरा नहीं कह सकते हैं हाँ ये पेपर वन वेरी गुड और इसे मैं ओके की काटेगरी में रख रही हूँ अभी हमारे पास क्या है एक वन वीक बचाया है डितंबर फर्स्ट वीक में आपका रिजल्ट इसका आ जाएगा और आप चाह रहे हैं कुछ लोगों ने डिमांड करी कि इसका की एंसर की एंसर इतनी जल्दी प्रोवाइड नहीं करा सकते हैं क्योंकि हमारे पास कोशन पेपर बी नहीं है यह ओन-लाइन एक्जाम था और अभine बी इसका डाटा अप्लोड नहीं है कि यह कोशन पेपर जो है यह वेबसाइट पर भी अप्लोड होते हैं अभी इतने जल्दी एक्जाम के बाद अभी वेबसाइट पे आपको यह पेपर नहीं मिल सकते हैं तो कियासी इसका नहीं हो पा रहा है, तो हम इसे छोड़ देते हैं, नजी वेस्ट इस पे नहीं करते हैं, और जहां तक बात करेंगे मार्किंग स्कीम की, तो मार्किंग स्कीम का ऐसा था कि अगर आपको पुरे जो स्कोर्स हैं, जैसे आपने 180 का पेपर दिया है, PGT या TGT का, और या फ मार्किंग है, वन फोर्थ एच रॉंग एंसर, तो आपको हर एक गलत जवाब के लिए, आपको वन फोर्थ मार्क्स पर या कट करेंगे, पार्ट A और पार्ट B, दोनों एक साथ एविलेबल होगा, और कंडिट्स क्या होते हैं, पुरे फ्रीडम रहता है कि जो पार्ट पह करके 100% बना दिया है, और आपने कितना गलत सही किया है, तो यह जो नॉर्मलाइजेशन जो होगा, आपका 100% पेपर A से और पेपर B से होगा, तो जैसे आपका जो पेपर A, अगर माल लेजेए, आपने मिनिम्म में उसमें 50% मार्क्स ले लिया है, और आप पेपर 2 में नही मार्क्स कम रह गया है, तो आप इलिजेबल नहीं होंगे TGT या PGT के लिए, लेकिन अगर आपके पेपर 2 में मार्क्स अच्छे आए हैं, तो आप उसके लिए लिजेबल हो जाते हैं, नेक्स अब बात आती है, कि अब जो PGT, TGT अपने पाट B में फेल है, लेकिन पेपर A पास है, तो वो scorecard उन्हें PRT की मिल जाएगी, यह रही बात, अब यहाँ पर क्या है, नेक्स हम एक अनलाइस करते हैं, कि जो scorecard होगा, आप scorecard 3rd December के बाद क्या हो, अगर जो आपका 1st week of December मान के चलिए, यह result आपका आजाएगा, और 3rd December date देके रखा हुआ है, AWES ने अपने website पर कि 3rd December को आपका result आजाएगा, तो बहुत ज्यादा time भी नहीं है, आप वेट कर सकते हैं, 10 दिन की बात है, आप result ही देख लेंगे, तो बिलकुल आप 3rd December के बाद, आपका scorecard जनरेट कर देंगे वो, जिसको कि आप website से ही download कर पाएगे, और यह card valid होगा आपके 3 years तक के 3 years तक क्या होगा, कि आप इससे apply कर पाएगे, जहां भी आर्मी पॉब्लिक स्कूल के लिए आप eligible हो जाते हैं, जैसे आपके पाद सीटेट कार्ड होता है, तो आप सीटेट रहा जहां eligible है, तो यहां पर APS जो आपको एक card जनरेट करती है, जो successful candidate से उनके लिए, तो वो eligible हो होता है कि आपका कब यह आएगा, तो यह हम तो चैनल पर अपडेट करते रहेंगे कि कब आपको आएगा, लेकिन usually क्या होता है, interview आपकी एक होगी, जो December to March के बीच में होगी, December 18 से March 2019 के बीच में आपकी interview होगी, जो कि location of the school पे ही होगी, मतलब जहां जहां school का location होगा, वहा पर local management आपकी interview लेगी, school की, और वहाँ पे आपका evaluation का, interview में आपका evaluation होगा, teaching skills का and computer proficiency का, इन दो चीजों का test होगा, वहाँ पे, तो computer proficiency आप अची होनी चाहिए आपकी, और teaching skill अची होनी चाहिए, तो दोनों चीजों का आपका test होगा, और इसके अलावा क्या करेंगे, आपको committee आपसे लिखवा सकती है, जो आपकी interview ले रही है, तो इस तरह से इसका evaluation होगा, ये तो हो गई exam review की बात, next, अब मैं बोलूँगी कि ये तो आप छोड़ दिए, 3rd December को आप result देख लेना, जैसा भी था, जो भी था exam, आपने लिख दिया, एक बार, अब इसे ज़्य की आचुके है, जैसा भी था आपने लिख दिया है, अब आप उसको कुछ चेंज तो करनी पाऊगे, तो हम की answer पे ज्यादा energy पे नहीं लगाएंगे, की energy जब हमें मिले की तो आपको जरूर चैनल पे मिल जाएगा, लेकिन अभी हम मूव आन करना है, हमें कहां के लिए, अ बिल्कुल आपको update कराऊँगी, लेकिन अभी हमारा next target है, KVS और seated, तो इसके regarding हम आज से बहुत ही important classes शुरू करने वाले हैं, जिसके बारे में आपको मैं next video में अपनी बताऊँगी, आज ही से start होने वाला है, तो चलिए, मिलते है next video में, तब तक के लिए, आप सभी लोग होते हैं, next exam पर focus करना है, okay, thanks for watching.